आज हम बना रहे हैं बदाम हलवा उसके लिए मैंने बहुत सारे आलमंड्स पहले ग्रेट कर लिए है फिर उसको थोड़ा सा रोस्ट करके थंडा होने के लिए रखा फिर मैंने आलमंड्स और शक्कर दोनों को एक साथ ग्राइंड करने के लिए ट्राइ किया पर वह कुछ हुआ नहीं तो मैंने अलग डबे में निकाल के रखा और बात में सिफ ग्रेटेड़ आलमंड्स को मिक्सेट जार में डाला और रफली ग्राइंड कर लिया इस डबे में ज़सी देटके से स्व घ्राउन्डीड आलमेंट्स और आर्मेंट्स और शुगर दोनों मिकस कर दीया था था तो वह इसमें रखा है यह आप अब फ्रीज में भी मिशन लख सकते हो जबहरा बनाना हूं तो ग्राउन्ड़ आर्मेंट्स और शुगर को मिकस करके थोड़ा रो कर देना मिलती हो आपको नेक्स वीडियो में तिल देन बाई